नमस्कार दोस्तों सचान क्लासित में आपका स्वागत है SSC की GK सिरीज का यह तीसरा वीडियो है इससे पहले मैं दो वीडियो बना चुका हूँ आप यदि SSC का कोई भी एक्जाम दे रहे हो या कोई भी ऐसा एक्जाम दे रहे हो जिसमें GK के प्रश्ण आते हो तो जाकर व वो शक्ष है जिसने वापस उधारवादियों और उग्रवादियों को एक साथ मिलाया तो दो शक्ष थे जिन्होंने उधारवादियों और उग्रवादियों को एक साथ लाने में शाहता की थी पहले शक्ष थे बाल गंगाधर तिलक और दूसरी शक्ष थी एनिबेशंट क जिन्होंने मिलकर वापस उग्रवादी और उधारवादियों को एक साथ लाया था क्योंकि 1907 में जो सूरत अधिवेशन कॉंग्रेस का हुआ था वहाँ पर उधारवादी और उग्रवादी आपसी जगडे की वज़ा से अलग-अलग हो गए थे एनी-based के बारे हमको जनकारिय और ले लेते हैं एनी-based की दो पत्रिकाएं हैं एक का नाम है लिख नहीं पावल ठीक से इसलिए आप ध्यान से सुनीघा एक का नाम है common wheel और दूसरी पत्रिका है new india न्यू इंडिया गोपाल कृष्ण गोखले के बारे में जानकारी यह है कि गोपाल कृष्ण गोखले महत्मा गांधी के राजनितिक गुरू माने जाते थे और इन्होंने Servants of India Society की स्थापना की थी लाला लाच पत्राय इन्होंने Unhappy India Unhappy इन्डिया नाम की चे पूस्तक लिखी थी महत्मा गांधी ने कई पत्रिकाय लिखी थी कई पूस्तिके लिखी थी 1909 में महत्मा गांधी ने एक बहुत ही प्रसिद पूस्तक लिखी थी जिसको हम बोलते हैं हिंद सुराज चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं 1916 के कांग्रेश के लखनों अधिवेशन के अधिक्ष्टा किछने की थी देखें ये 1916 का वही लखनों अधिवेशन है जहां पर उदारवादी और उग्रवादी एक साथ वापस आकर मिल गये थे ये वही लखनव अधिवेशन है कॉंग्रेस का जहां पर दो एक साथ आ गए थे इसमें सहायता की थी बाल गंगतर तिलक और इनी बेसंट ने मगर इसकी अधिक्षता की थी अंबिका चरण मजुंदार ने 1916 के कॉंग्रेस के लखनव अधिवेशन की अधिक्षता की थी और लाला लाजपतराय ने 1920 में कॉलकाता में जो कॉंग्रेस का विशेश अधिवेशन हुआ था यानि उस समय बेल गाउं अधिवेशन में महत्मा गांधी ने केवल एक बार कॉंग्रेज के अधिक्सा की चली अब हम आगे बढ़ते हैं कॉंग्रेज कब नरंदल और गरंदल में तूट गई थी देखिए इसका इस प्रश्ण का उत्तर में पहले ही दे चुका हूँ 1907 का वो सूरत अधिवेशन था जब कॉंग्रेज जो है नरंदल और गरंदल में अलग अलग हो गई थी क्योंकि एक तरफ थे उदारवादी और दूसरी तरफ थे उग्रवादी उदारवादी एप्लिकेशन के माध्रम से प्रापना पत्रों के माध्रम से अपनी बात को मनव बना चाहते थे इस बात को लेकर मदभेद हो गया मदभेद इस बात का था कि 1907 में जो सूरत अधिवेशन होना था उसका अध्यक्ष उग्रवादी लाला लाजपत्रय या बाल गंगातर दिलक में से बनाना चाहते थे जबकि उदारवादी गोपाल जो है रास बिहारी घो को अध्यक्ष बनाना चाहते थे जिस बात को लेकर रिवाद हो गया और उग्रवादी और उदारवादी दोनों अलग हो कुए है तो 1907 का वह सूरत अधिवेशन था जब नरंदल और घरंदल अलग अलग हो गया थे नरंदल को उदारवादी बोलते हैं और गरंदल उग्र राजपतराय ने की थी बनार सद्विशन 1905 में हुआ था इसकी अधिक्स्ता की थी गोपाल कृष्ण कोकले ने चलिए अगे बढ़ते हैं करक रेखा भारत के कितने राज्यों से होकर घुजर्ती हैं करक रेखा भारत को दो लगभग लगभग बनावर भागों में बाटती हैं मैं इसे यहां पर जम्मू कश्मीर यहां बंजाब होते हुए ऐसे भारत है तो करक रेखा भारत के ऐसे गुजरती है कुछ इस प्रकार से यहाँ पर बांगला देश है ठीक है यहाँ पर बांगला देश है तो करक रेखा जब भारत से गुजरती है तो सबसे पहले आता है गुजरात फिर आता है राजिस्थान फिर आता है मध्य प्रदेश उसके नीच आधा भारत इधर आधा भारत इधर चलिए आगे बढ़ते हैं भारत में प्रत्यक वर्ष शश्शत्र सेना बल वयो वृध दिवस कब मना जाता है ये उन सेनिकों के लिए मना जाता है जो रिटार हो गये हैं या जिन्होंने हमारे लिए युद्धर रड़ा है क्योंकि देख जिसे हम आर्मी डे बोलते हैं ठीक है बारा जन्वरी को मना जाता है राष्ट्री युवा दिवस इस दिन स्वामी विवेका नंद की जैनती होती है और इस दिन को हम यूथ डे या युवा दिवस के रूपे मनाते हैं 9 जन्वरी को 9 जन्वरी 1915 को 1915 को महत्मा गाधी दक्ष्ण प्रीका से भारत लौटे थे जिस करण 9 जन्वरी को बना जाता है एनराई डे यानि प्रवासी भारती दिवस इस प्रस्वन से आपको इतनी जनकरिया प्राप्त हो गई चलिए अब आगे बढ़ते हैं पद्मनाब स्वामी मंदर कहा पर इस्थित है देखिए ये बहुती प्रशिद मंदर है और ये मंदर इस्थित है तिरु अनंत पुरम में कहा पर केरल में ठीक है अब थोड़ी जनकरिया इस प्रस्वने हम और जुटा लेते हैं मुंबई मुंबई गुफाओं को बनाया गया था 200 इसा पूरु से लेकर छेसो! पचास इस्थुई तक चेसो! पचास इस्थुई तक अजनता की गुफा का निरुमान हुआ था जब चो एलोरा की गुफाओं के बनाई गए थी वो बाद मेशने बनाई गये थी है इस प्रंस्याप को इनकी जानकारी मिल गई चलिए आगे बढ़ते हैं भारत छोड़ो अंदोलन का दूसरा नाम क्या था भारत छोड़ो अंदोलन भारत छोड़ो अंदोलन हुआ था इग्जेक्ट डेट बता देता हूं तो आठ अगस्त अगस्त महीने में क्योंकि यह शुरू हुआ था इसलिए भारत छोड़ो अंदोलन का दूसरा नाम अगस्त क्रांती है अगस्त क्रांती जो है भारत छोड़ो अंदोलन का दूसरा नाम है स्वदेशी अंदोलन शुरू हुआ था 1905 में तब जब लॉर्ड करजन ने बंगाल का विभाजन किया था पूरवी बंगाल और पश्च्मी बंगाल में खिलाफात अंदोलन शुरूआ था 1919 में क्यों कि अंग्रेजों ने तुर्की के खलीफा को उसके पद से हटा दिया था जिसके करण भारत के मुसल्मान गुस्सा हो गय थे और फिर भारत में उन्होंने वापस तुर्की में खलीफा पद की स्थापना के लिए अंग्रेजों महत्मा गांधी ने किया था नमक कानून तोड़ने के लिए और ये हुआ था पांच मार्च पांच मार्च 1903 से लेके स्वरी 12 मार्च 1930 से लेके 6 अपरेल 1930 तक गांधी जी ने नमक यात्रा की थी और नमक सत्यागरा जो है चलाया था चलिए आगे बढ़ते हैं 1857 की क्रांत की जड़े किसमी थे यानि वो कौन कौन से कारण थे जिसके कारण 1857 का प्रथम स्वतंतता संग्राम हुआ था तो क्या थी क्या वो अंग्रेजों की भेदभापूर नितिया थी क्या वो सोसन कारी भूर आज़े सुनीती थी या चर्वी वाले कार्तूस थे आपने ये कहानी जरूर सुनी होगी कि जो उस समय कार्तूस का प्रयोग किया जाता था उसमें गाय और सुवर की चर्वी लगी होती थी जिस कारण सैनिक गुश्चा हो गया मगर इसके कारण में ये भी शामिल था कि जो जमीदार थे वो जो है आम लोगों का जो किशान थे उनका सुषण किया करते थे जिस कारण वो भी किशान भी बहुज़ादा तरस्त हो गय थे और जमीदारों का अंग्रेजों का समर्थन प्राप्त हुआ करता था और अंग्रेजों की भेदभाव पूर्ण नितिया भी थी जो भारती जो अंग्रेजों की सेना में उच्पद पर होते थे उनको वेतन कम मिलता था उनको सुविधाय कम दी जाती थी इसलिए ये सभी कारण 1857 का विद्रो होने के लिए जो है उप्यूक्त कारण थे इसलिए इ उसको हम बोलते हैं लॉर्ड कैनिंग लॉर्ड कैनिंग उस टाइम का गवर्नर जर्नल था और ये भारत का आखरी गवर्नर जर्नल भी था कुछ दिनों बाद इसे भारत का पहला वायसराय बना दिया गया था चलिए अब आगे बढ़ते हैं भारत छोड़ो आंदुलन के दौरान समानांतर सरकार का गठन कहां किया गया था मैंने आपको पहले बताया कि भारत छोड़ो आंदुलन 1942 में सुरू हुआ था और इस समय कई जगहें ऐसी थी भारत देश के अंदर जहां पर लोगों ने विद्रोह करके उस उन जगहों को अंग्रेजियु से पूर्दा सोतंतर करा लिया और वहां पर कुछ समानांतर सरकारें भी स्थापित कर दी थी यानि एक ऐसी सरकार जो आस थाई हो तो बलिया एक ऐसी जगह थी जहां पर चित्तू पांडे के नेत्रित में जो है लोगों ने मिलकर समानांतर सरकार का गठन क कर लिया था मैं आपका और बता दे रहा हूं सतारा सतारा है महाराष्ट में महाराष्ट में यहाँ पर भी लोगों ने एक समानांता सरकार का गठन कर लिया था ठीक है कानपूर कानपूर अधिवेशन कांग्रेश का हुआ था 1925 में 1925 में जिसके जख्षा सरोजणी नाडू ने की थी और सरोजणी नाडू 1925 में ही कॉंग्रेश के जख्षा करनी वाली पहली भारती महिला बन गई थी तो इस प्रस्थे आपको इंतनी जानकरिया मिल जा रही है चलिए अब आगे बढ़ते हैं काला किस राज़ का लोकनित्त है जिखिए पिछली वीडियो सिरीज में मैंने आपको मर्ध प्रदेश के कुछ लोकनित्त बताये थे यहाँ पर एक और प्रश्ण आ गया है लोकनित्त का और लोकनित्त के प्रश्ण आपने इसके बारे में जरूर सुना होगा यदि आप थोड़ा सा लोक गी तो लोकनित देखने में इंट्रेस्टेट होगे तो आपने कथक को लोगों को परफॉर्म करते हुए भी देखा होगा मध्य प्रिदेश के लोकनित के बारे मैंने आपको बताया कि यहां का लोकनित है राई और कर्मा कर्मा केरल का लोकनित है कथकली कथकली मोहिनी अट्टम और मोहिनी अट्टम देखे कथकली और कथक में कंचूजमत हो येगा कथक उत्तर प्रिदेश का लोकनित है जब कि कथक कली केरल का लोग नगते हैं चलिए अगे बढ़ते हैं बंगाल का पहला गवर्णर जनरल कौन था देखिया बंगाल का पहला गवर्णर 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 जनरल यह दोनों अलगल लग सकते बंगाल का पहला गवर्नर था रॉबर्ट क्लाइब 1757 में जब प्लासी का युद्ध हुआ था तब रॉबर्ट क्लाइब बंगाल का पहला गवर्नर था उसके बाद वारेन हेस्टिंग्स बंगाल का पहला गवर्नर जनरल बना उसके बाद भारत का पहला गवर्नर जनरल भार लॉड कैनिंग भारत का आखरी गवर्नर जनरल था और भारत का पहला वायस राय था तो इसमें कन्फ्यूज मत होईएगा यदि आपको कन्फ्यूजन हो तो एक बार वापस सुन लेजिएगा देखें मैं एक बार फिर साब को बता दे रहा हूँ लॉड कैनिंग भारत का आखरी गवर्नर जनरल था और लॉड कैनिंग ही भारत का पहला वायस राय था चली अब आगे बढ़ते हैं डाक्टर राजेंद पराद के समाधि சhla का क्या नाम है देखें हमारे देस के जो भी प्रधान मंतिरी होते हैं यjourd भी राश्रपती होते हैं जो भहत महत्पूर होते हैं जहाँ पर नंकी समाधिया है उस इस्थान का एक नाम चुना जाता है तो जैसे ही डाक्टर पसाथ की समाध्य उसको हम बोलते हैं महा प्रयाण घाट क्या महा प्रयाण घाट टिका है शांतिवन शांतिवन नहरु जी के समाधिस्थल और वीर भूमी राजी हूग घा जाता है चलिए अब आगे बढ़ते हैं पाकिस्तान से भारत के कितने राज्जों की सीमा इश्पर्ष करती है चलिए एक बार फिर से मुझे भारत का मैप बनाना पड़ेगा ताकि आपको अच्छे समझ में आ जाए कि पाकिस्तान से हमारे देश के कितने राज्जों की सीमा जो है लगती है यह है भारत का मैप एक मोटा मोटा मैप बनाना आपको वाना चाहिए यह से जम्मू कश्मीर ऐसे यह यह उल्टा पूल्टा है देखें यहां पर है राजिस्थान गुजरात फिर राजिस्थान फिर इधर है पंजाब इधर है अब पहले यह पूरा पहले यह जम्मू कश्मीर हो गया है और फोड़ा इधर का भाग पुरा लद्दाग हो गया है तो राज कौन कौन से हैं राज हैं गुजराद राजथान और पंजाब तो अब केवल तीन राज ऐसे हैं जिनकी सीमा पाकिस्तान के साथ लगती थी जब जम्मू कश्मीर एक राज था पाकिस्तान के साथ लगती है तो इसका उत्तर होगा तीन तीन रज हैं जिनकी सीमा पाकिस्तान के साथ लगती है और दो केंदर सासिर प्रदेश हैं जिनकी सीमा पाकिस्तान के साथ लगती है एक केंदर सासिर प्रदेश है जम्मू कश्मीर जम्मू कश्मीर और दूसरा है आगे बढ़ते हैं है सबसे छोटा वे्द कौन सा है देखिये हमाएं स्वे compl경 में जो वेध होते हैं उनकी वह चारले है एक है रिक्वेद साम वेध यजुरगेद और अथरवेदि इनमें से उस सबसे छोटा वेध षमवेद साम वेध सबसे छोटा वेद है, रिगवेद को पढ़ने वालों को, जो रिगवेद पढ़ते हैं, उनको कहा जाता है, होत्र, रिगवेद पढ़ने वालों को होत्र कहा जाता है, जबकि सामवेद पढ़ने वालों को अध्वर्यू कहा जाता है, अध्वर्यू, ठीक है, यजुर वेद पढ़ ठीक है और अधर्व वेद में जादू टोने के बारे में उल्लेख किया गया है तो इस प्रश्चन से आपको वेदों के बारे में इतनी जानकार या प्राप्त हो गई चलिए आगे बढ़ते हैं भारत का राश्च्री खेल काउन सा है बहुत लोगों को लग रहा होगा ये प्रश्चन बहुत आसान है मगर ऐसा नहीं है भारत का राश्च्री खेल बहुत लोग गल्दी स्टिक करेंगे हौकी मगर ऐसा नहीं है हौकी भारत का राश्च्री खेल नहीं है हम बच्पन से यही हमारा देश आजाद हुआ था, उस समय हमारा भारत में हौकी काफी ज़्यादा लोगपरी था और बहुत ज़्यादा लोग हौकी को पसंद करते थे धीरे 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 General Knowledge की किताबों में ही हौकी को भारत का राष्टी खेल बताया जाने लगा चलिए आप आगे बढ़ते हैं तो इस तरह से ये SSC GK Series का तीसरा वीडियो भी हमने complete कर दिया है और आप तीनों वीडियो को देखिए ताकि आप जो है SSC की exam में अच्छा से अच्छा score कर पाएं अब हम आगे मिलेंगे चौथे वीडियो के साथ तब तक के लिए धन्यवाद